सो गाइस, अगर आप लोग Vivo Y16 use कर रहे और यह डिवाइस में 4K Secondry Display कैसे आप लोग इनेबल करेंगे वो हम आपको इस वीडियो में बताएंगे। वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप लोग हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल के आइकन को प्रेस कर लेना है। तो इसके लिए सिंपल आप लोग अपने फ़ोन में सेटिंग्स ओपन करेंगे और सिस्टम पे क्लिक करें। Then आप लोग को एकदम बॉटम में मिलेगा डेवलपर ऑप्शंस, इस पर हम क्लिक करेंगे। अगर आप लोग के फ़ोन में डेवलपर ऑप्शंस शो न करे तो डेवलपर ऑप्शंस को इनेबल कर लेना है। इनेबल कैसे करते इस टॉपिक के ऊपर हमने ऑलरेडी वीडियो अपलोड कर दिया है। अब यहाँ पे जो है हमें ऑप्शन मिलेगा स्मॉल, माफ़ी चाहूँगा, स्मॉलेस्ट विथ के जस्ट ऊपर में आप लोग को मिलेगा सेकेंडरी डिस्प्लेस। सिंपल आप लोग इस पर क्लिक करेंगे। अभी ये नन है तो आप लोग इसको फोर एटी पी कर सकते, सेवन ट्वेंटी पी कर सकते, टेन एटी पी। Then आप लोग यहाँ पे फोर के में भी अपने सेकेंडरी डिस्प्ले को इस तरीके से यूज़ कर सकते। आप लोग देख सकते कि जो आप लोग मेन डिस्प्ले में करेंगे वो आप लोग को सेकेंडरी डिस्प्ले में यहाँ पे शो कर रहा है। इधर से उधर आप लोग इसको एडजस्ट भी कर सकते हैं। तो इस तरीके से आप लोग यह सेटअप कर सकते हैं। सो टॉपिक कवर होता है, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Jai Mata Di.